भारत की राजधानी में विधानसभा चुनाव, दिल्ली में आम आदमी पार्टी की आंधी फिर से चल सकती है। आम आदमी पार्टी को बत्तीस से चालीस सीट, भारतीय जनता पार्टी 25 से 30, वहीं कांग्रेस पार्टी दो से पाँच व अन्य क्षेत्रीय दल एक से दो सीट पर सिमट सकती है। एनटीवी सर्वे में जो आंकड़े सामने आ रहे हैं वो विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी सबसे आगे होकर सरकार बना सकती है। इसमें कांग्रेस पार्टी तीसरे पायदान पर खड़ी दिखाई दे है। रोचक मुकाबला आम आदमी पार्टी, आप व भारतीय जनता पार्टी का हो सकता है। दिल्ली में चुनाव शंखनाद के बाद कोई भी पार्टी सरकार बनाने का दावा नहीं कर रही है। राजधानी में दोनों राष्ट्रीय पार्टी की दाल गलती नहीं दिख रही है। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता वापसी सरकार बनाने की उम्मीद से मैदान में उतरी है। साथ ही साथ आप पार्टी को शाहीन बाग आंदोलन का फायदा मिल सकता है। भाजपा दूसरे स्थान वह कांग्रेस तीसरे स्थान पर आ सकती है। शाहीन बाग आंदोलन, सीएए व एनआरसी जैसे मुद्दे पर कहीं न कहीं नुकसान हो सकता है। वहीं पानी, बिजली, मकान सहित अन्य सुविधाओं के बल पर आप पार्टी आगे हो सकती है। साथ ही अनुमान है कि दिल्ली में फिर से केजरीवाल के नेतृत्व में सरकार बन सकती है। एनटीवी ओपिनियन पोल के अनुसार दिल्ली में आम आदमी पार्टी बेहद मजबूत है। वहीं बीजेपी और कांग्रेस को कम सीटों के साथ संतोष करना पड़ सकता है। बता दें, दिल्ली में विधानसभा की सत्तर सीटें हैं। पोल के अनुसार अगर दिल्ली में लोकसभा चुनाव हुए तो सभी सात सीटों पर बीजेपी जीत सकती है। साथ ही आपके बावन फीसदी वोट का अनुमान है, जबकि बीजेपी को चौंतीस प्रतिशत वोट मिल सकते हैं। अगर पोल के अनुमान सीटों में तब्दील होते हैं तो आपको साठ फीसदी तक सीटें मिल सकती है। हालांकि 2015 के चुनाव के मुकाबले आपके वोट शेयर में दो दशमलव पाँच फीसदी नुकसान है, जबकि बीजेपी को एक दशमलव सात प्रतिशत वोटों का नुकसान दिख रहा है। Delhi opinion vote party vote share आपके बावन प्रतिशत, बीजेपी के चौंतीस प्रतिशत, आईएनसी के फोर प्रतिशत और ओटीएच के एक प्रतिशत। दिल्ली में एक दशमलव छियालीस करोड़ से अधिक मतदाता है। दिल्ली में आठ फरवरी को होने जा रहे विधानसभा चुनाव में एक दशमलव छियालीस करोड़ से अधिक मतदाता अपने मताधिकार का उपयोग कर सकेंगे। दिल्ली के मुख्य निर्वाचन अधिकारी सीईओ रणवीर सिंह ने बताया है कि अंतिम मतदाता सूची में कुल एक करोड़ छियालीस लाख बानवे हजार एक सौ छत्तीस मतदाता हैं, जिसमें अस्सी लाख पचपन हजार छह सौ छियासी पुरुष और सात छाछठ लाख पैंतीस हजार छह सौ पैंतीस लाख महिलाएं, आठ सौ पंद्रह ट्रांसजेंडर मतदाता शामिल हैं। आप पार्टी को दिल्ली चुनाव 2020 में शुरुआती दिनों में एक झटका लगा है। पार्टी के टिकट पर लोकसभा चुनाव लड़ चुके गुनगुन सिंह ने बीजेपी का दामन थाम लिया है। पिछला लोकसभा चुनाव पश्चिम सीट से लड़ा था, वह अब दूसरा नंबर पर कर रहे हैं। इकहत्तर फीसदी ने माना सीएए पर फैसला सरकार का सही। नागरिकता संशोधन कानून के बारे में पूछे गए सवाल पर इकहत्तर प्रतिशत लोगों का मानना था कि केंद्र सरकार ने सही कदम उठाया है। इसके अलावा बावन प्रतिशत लोग शाहीन बाग धरना के खिलाफ हैं, जबकि 25 प्रतिशत लोग प्रदर्शनकारियों के समर्थन में दिखे। चौबीस प्रतिशत लोगों ने इस बारे में अपनी राय नहीं दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी के चाणक्य कहे जाने वाले केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के कैंपेनिंग ने दिल्ली चुनाव में हवा का रुख बीजेपी की तरफ़, बीजेपी की तरफ़ थोड़ा ज़रूर मोड़ा है। हालाँकि उसमें उतनी मजबूती नहीं मिल रही है। वहीं आम आदमी पार्टी आपको हटाकर दिल्ली की सत्ता का सिंहासन हथिया ले बीजेपी का दिल्ली की 21 साल वनवास को तोड़ने का पार्टी का सपना पूरा नहीं हो पाएगा। कुछ मुख्य तथ्य। सर्वे की तारीख आम आदमी पार्टी। बीजेपी 27 जनवरी को इक्यावन प्रतिशत, इकतीस प्रतिशत, अट्ठाईस जनवरी को बीजेपी की तैंतीस प्रतिशत और आम आदमी पार्टी के पचास प्रतिशत। उनतीस जनवरी को बीजेपी की चौंतीस प्रतिशत, आम आदमी पार्टी के पचास प्रतिशत। तीस जनवरी को बीजेपी के पैंतीस प्रतिशत, आम आदमी पार्टी के उनचास प्रतिशत। इकतीस जनवरी को बीजेपी के पैंतीस सैंतीस प्रतिशत और आम आदमी पार्टी के सैंतालीस प्रतिशत। तीन जनवरी को सैंतीस प्रतिशत, आम आदमी पार्टी के पैंतालीस प्रतिशत। चार चार जनवरी को बीजेपी के पैंतालीस प्रतिशत और आम आदमी पार्टी के सैंतीस। अड़तालीस प्रतिशत मानते हैं कि केजरीवाल पर निजी हमले से बीजेपी को नुकसान। न्यूज़ चैनल के सर्वे के अनुसार सभी का दावा है कि ओपिनियन पोल के लिए दिल्ली की सभी सत्तर फीट, सत्तर से विधानसभा सीटों के ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोगों से बात की और अलग अलग मुद्दे का अपनी अपनी राय मांगी। अड़तालीस प्रतिशत लोग मानते हैं कि निजी तौर पर केजरीवाल को निशाना बनाने के कारण बीजेपी को नुकसान उठाना पड़ेगा। वहीं चौबीस फ़ीसदी लोग मानते हैं कि हमले से बीजेपी को कोई नुकसान नहीं होने वाला है।